भला कीजिए भला होगा, बुरा कीजिए बुरा होगा, सजन रे झूठ मत बोलो, खुदा के पास जाना है। 1966 में आई तीसरी कस्म ये मौजूदा दौर में बिल्कुल सटीक होता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि जिस तरीके से एक मानसिकता इस समाज में लोगों के दिलों में भरी गई है, उसने सारी हदें पार की हैं। हमने इस महामारी के दौरान में वो चेहरे देखे हैं जो लगातार नफरत फैला रहे थे और उस नफरत का अंदाज़ा इस तरीके से लगाया गया कि सड़क पर सलीम को सब्जी बेचने पर बैन था, पर संजय आराम से सब्जी बेच सकता था। ये महामारी के दौर में हिंदुस्तान में देखा गया और नफरत इस कदर परोसी गई कि हर मुस्लिम समुदाय के लोगों को शक के नज़र से देखा जाने लगा कि ये मुसलमान है तो कोरोना फैलाएगा, तबलीगी जमात से जुड़ा हुआ है। तमाम मीडिया घरानों ने इसी तरीके की बातें लोगों के दिलों में डाली, पर अब वो मीडिया घराना खामोश है। और खामोश क्यों है? क्योंकि जो देश के मालिक हैं, देश के मालिक शब्द का इस्तेमाल कर रहा हूं क्योंकि हम जानते हैं कि सत्ता में भारतीय जनता पार्टी जरूर है, प्रधानमंत्री देश के नरेंद्र मोदी जरूर हैं, पर वो किसके इशारों पर काम कर रहे हैं वो चेहरा भी किसी से छुपा हुआ नहीं है। कल जब मैंने आप लोगों के सामने खबर रखी कि आरएसएस के हेडक्वार्टर में कोरोना के जिंदा बम मिले हैं, जी हाँ, कोरोना जिहाद कह लीजिए या कोरोना बम कह लीजिए, जो कोरोना फैलाने के मकसद से समाज में घूम रहे थे और अब जब उन लोगों को क्वारंटाइन किया गया है तो आरएसएस से तमाम जो लोगों को क्वारंटाइन किया गया वो कभी थूक फेंकते हुए, कभी नर्सों के साथ में बदतमीजी करते हुए नजर आ रहे हैं। हालांकि ये मीडिया बताने को तैयार नहीं है कि आखिरकार नागपुर से लेकर कर दिल्ली तक में क्यों बवाल मचा हुआ है और इस बवाल को छुपाया क्यों जा रहा है, क्योंकि हम लगातार देख रहे थे कि तबलीगी जमात को लेकर के जिस तरह से मीडिया ने दुष्प्रचार किया, खासतौर पर कोरोना जिहाद का मतलब समझाने के लिए सुधीर चौधरी आ गया है। आज ZeeNews किस हालात में है वो भी किसी से छुपा हुआ नहीं है, और जो इन डिबेटों में बैठ करके एक खास समुदाय को कोसने का काम करते थे और ये कहते थे कि कोरोना जो है वो तबलीगी जमात ने फैलाया है, जिन जिन लोगों ने तबलीगी जमातियों को जी भर के कोसा, अब वो किस हालात में है, एक बार उस पर नजर डाल लीजिए। बुरा कीजिए बुरा होगा, भला कीजिए भला होगा, वही लिख लिख के क्या होगा, यही सब कुछ चुकाना है, सजन रे झूठ मत बोलो, खुदा के पास जाना है।
इंसान अपनी पैदाइश और मौत को याद रखे तो खुद को बुरे कामों से बचा सकता है, मगर बहुत से लोग ढीठ जालिम हो चुके होते हैं जो सच और हक को जानने के बाद भी उसमें कमियां खोजते हैं। जब कमी नहीं मिलती है तो फिर तोहमतें लगाकर बुरा साबित करने की साजिशें रचने लगते हैं। झूठ बुराई बहुत तेज़ी से फैलते हैं, जैसे कोरोना फैल रहा है। नज़र न आने वाले वायरस ने बड़ी बड़ी ताकतों को हिलाकर रख दिया है। एक से एक जालिम खूंखार दरिंदे जो खुद के सामने खुदा को भी कुछ नहीं समझते थे, कोरोना के खौफ से बंद होकर छुपने को मजबूर हैं। गरीब मजदूर मुसीबत के वक्त भी निडर हजारों किलोमीटर पैदल चलकर अपने घरों को पहुंच रहे हैं। खबर है कि भारत के मालिकों के यहाँ कोरोना पहुंच गया है। भारत के मालिक से मतलब राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से है। आरएसएस के महान योगदान और कुर्बानियों की बदौलत भारत को अंग्रेजों से आज़ादी मिली थी। महान स्वतंत्रता सेनानी वीर सावरकर को कौन भूल सकता है। वो ऐसे बलवान योद्धा थे जिन्होंने अंग्रेजी राज को नाकों तले चने चबाकर मजबूर कर दिया था। ये बातें इसलिए बताई जा रही हैं क्योंकि यही वो बातें हैं जो आरएसएस इस झूठ को चीख चीख करके दुनिया के सामने कहता है। कोरोना वायरस आरएसएस के दिल्ली मुख्यालय में जा पहुंचा है। देश की सरकार को चाहिए कि वो तत्काल आरएसएस के मुख्यालय के विद्वान डॉक्टरों व अन्य मेडिकल स्टाफ को लगाए ताकि कोरोना वायरस की रोकथाम की जा सके और देश के निर्माता अखंड भारत की चेतना प्रज्वलित करने वाले संगठन के महान स्वयंसेवकों की प्राणों की रक्षा की जा सके। राजधानी दिल्ली में मौजूदा राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के ऑफिस में भी अब कोरोना वायरस ने दस्तक दे दी है। आपको बता दें कि संघ के सह प्रचार डॉक्टर सुनील आम्बेकर और डॉक्टर योगेंद्र कोरोना वायरस की चपेट में आ गए हैं। इतना ही नहीं, संघ के दफ्तर में काम करने वाले दो बावर्ची भी कोरोना पॉजिटिव मिले हैं। आपको बता दें कि सह संघ प्रचारक सुनील आम्बेकर इलाज सफदरजंग में चल रहा है, जिसके बाद संघ के दफ्तर को सैनिटाइज किया जा रहा है। तो आरएसएस में कोरोना पॉजिटिव पाए जाने की खबर के बाद से ही सोशल मीडिया पर तमाम प्रतिक्रियाएं आना शुरू हो गई हैं, जिसमें सीए मिश्रा विकास लिखते हैं कि अकेले मुंबई के राष्ट्रीय सेवा में 335 आरएसएस के स्वयंसेवक कोरोना पॉजिटिव हो गए हैं। देशव्यापी ये आंकड़े कितने होंगे आप खुद अंदाज़ा लगा लीजिए। आरएसएस के इसी सेवा भाव का मुरीद हूँ। दुनिया का एकमात्र ये ऐसा संगठन है जो राष्ट्र के लिए समर्पित होने वाली शक्तियां निरंतर निर्माण करता रहता है, जैसा कि आरएसएस दावा करता है। तो वहीं पंकज एटीएम।
निर्भर लिखते हैं कि वायरल तबलीगी जमात अमेरिका की बात कर रहे, कोविड 19 से अमेरिका में कितने मरे, कितने पॉजिटिव है, भारत में कितने मरे, कितने पॉजिटिव है, इसकी बात करो, जरा संभलो। वायरस से जुड़े तबलीगी बम को कोरोना बम के फटने के आसार दिख रहे हैं। तो वहीं वसीम अकरम त्यागी लिखते हैं कि खबर आई है कि आरएसएस के सह प्रचार प्रमुख समेत पूरा आरएसएस दफ्तर कोरोना की चपेट में आ गया है। मीडिया के बौद्धिक आतंकियों में अगर मादा है तो वह आरएसएस के दफ्तर को भी उसी तरह कोरोना मुख्यालय बताए जैसे तबलीगी जमात के मरकज को बताया था। क्या सरकार संघ प्रमुख पर मौलाना साद जैसी कार्रवाई करेगी? कोरोना महामारी के इस बीच हार्दिक पटेल लिखते हैं कि कोरोना महामारी में प्रधानमंत्री ने अपना जिम्मा मुख्यमंत्री पर छोड़ दिया, मुख्यमंत्री ने कलेक्टर पर, कलेक्टर ने नगर प्रशासन पर, नगर प्रशासन ने दुकानदार पर, दुकानदार ने लोगों पर और लोगों ने खुद को ऊपर वाले के भरोसे छोड़ दिया। अब भारत आत्मनिर्भर हो गया है। तो वहीं ट्रोल जैदी लिखते हैं कि संघियों के अड्डे में कोरोना का जिंदा बम मिला है, जरा इसे आरटी करो और दूर तक भेजो। आपकी आवाज़ डॉट कॉम पर लिखा गया कि ओह, यानी आज तक और मोहतरमा भी जमाती हो गई हैं क्या? तो वहीं शारिक अदिल लिखते हैं, ZeeNews के बाद कोरोना पहुंचा आज तक, अब नैनो चिप वाली मैडम श्वेता के पूरे परिवार को कोरोना हुआ, मीडिया आलोचक। तो वहीं हबीब लिखते हैं कि आरएसएस के सह प्रचारक समेत कई लोग कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं, क्या मीडिया बताएगा कि आरएसएस के दफ्तर को कब सील किया जाएगा, या मीडिया को सिर्फ निज़ामुद्दीन मरकज़ ही दिखाई देता है? कुंवर अतीक लिखते हैं कि सुनील अंबेडकर जी समेत राष्ट्रीय स्वयंसेवक के तीन बड़े नेता कोरोना पॉजिटिव हो गए हैं, हम सभी के जल्दी स्वस्थ होने की ईश्वर से कामना करते हैं। तो दोस्तों, आपने देखा कि लोगों की, तमाम लोगों की सोशल मीडिया पर जो है रिएक्शन आने लगे हैं और इस रिएक्शन के ज़रिए लोग जी भर करके कुछ लोग दुआएं कर रहे हैं जो आरएसएस के गढ़ में कोरोना पॉजिटिव पाए गए उन लोगों के लिए दुआएं करके ये कह रहे हैं कि वो जल्द से जल्द स्वस्थ होकर के अपने परिवार के बीच पहुंचे। तो कुछ लोग मीडिया को घेरते हुए नजर आए, जो मीडिया कोरोना जिहाद के लिए मुसलमानों को बदनाम कर रहा था, अब वो मीडिया से सवाल पूछा जा रहा है कि आखिरकार अब बताएं कि सुधीर चौधरी और ZeeNews के लोग किस जमात में गए थे और आरएसएस के लोग किस जमात में गए थे, क्योंकि नागपुर से लेकर के दिल्ली तक में बवाल है। 335 जो संख्या है कोरोना पॉजिटिव आरएसएस स्वयं सेवक संघ के लोगों की हम लगातार देख रहे हैं, पर इस बीच जो नफरत भरा चलन है वो लगातार लोगों में बढ़ता गया और उसके चलते इन खबरों का गला घोटा जा रहा है। एसआईटी की जांच में उलझाने की कोशिश की जा रही है, तो कभी रोहित सरदाना शाहीन बाग का लॉकडाउन को लेकर के तमाम तरह की, की उल जुलूल बातें आप लोगों के सामने रख रहे हैं। पर जो मुद्दे की बात है, मुद्दों से आपका ध्यान भटकाया गया और मेरी कोशिश है कि हर एक मुद्दे की जानकारी आप लोगों तक बारीकी से पहुंचनी चाहिए।